Hello everyone, welcome back to WsCube Tech and this is Ankur Joshi signing in. And आज की वीडियो का हमारा टॉपिक होने वाला है how web API works, यानी वेब एपीआई जो है वो काम कैसे करती है, इनकी वर्किंग क्या है, इसको हम समझने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, चलते हैं हमारे पहले टॉपिक पे, जहाँ पे हम एपीआईज के कम्युनिकेशन को डिस्कस करने वाले हैं। यानी एपीआईज क्या है? देखिए एपीआईज के अंदर एक सेट ऑफ कम्युनिकेशन रूल्स होते हैं। वो रूल्स क्या कहलाते हैं ये देखते हैं कि कट। अब वो रूल्स क्या मैनेज करते हैं, वो ये मैनेज करते हैं एक पर्टिकुलर एपीआई या फिर कोई भी एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर जो भी एपीआई के थ्रू कम्युनिकेट होना चाह रहे हैं, उनको कुछ सेट ऑफ रूल्स या जो डिवाइसेस है वो कम्युनिकेट होना चाह रहे हैं तो उन्हें भी एक सेट ऑफ रूल्स। अब बेसिकली जितने भी वेबसाइट्स हैं उन पे आप कनेक्ट करना चाहते हैं, जो भी सिस्टम से आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं, वहाँ पे ये कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश होता है। अब जब भी आप वेबसाइट पे कुछ वेबसाइट विजिट करते हैं तब क्या होता है, इंटरनेट पे आप एक तरीके से किसी भी सिस्टम से बात करना चाह रहे हैं, बट आप बात करेंगे एपीआई से कनेक्ट होके, अगर वहाँ पे एपीआई कट, अगर वहाँ पे एपीआई एप्लीकेबल है तो, अगर उस वेबसाइट ने एपीआई ऐड करी है तो आप पहले एपीआई से कम्युनिकेट करेंगे। अब ज़्यादातर आपके एंड वेबसाइट के बीच में ही एपीआई होता है, यानी API as a middle man act करता है, जो कि आपकी भेजी हुई रिक्वेस्ट एपीआई के थ्रू जाती है एक वेब सर्वर तक। यानी इसका मतलब क्या हुआ, जितनी बार भी आप एक वेबसाइट से कनेक्ट होना चाहते हैं, आपकी रिक्वेस्ट एपीआई तक जाती है, वो एपीआई आपकी रिक्वेस्ट आगे पहुंचाता है और ये देखा जाता है कि क्या आप वो डेटा को एक्सेस करने की कैपेबल हैं या नहीं, वो आप तक डेटा भेजा जाए या नहीं, या आपकी रिक्वेस्ट सही है या नहीं। ये सारी चीज़ें एपीआई के थ्रू मैनेज करी जाती है ताकि आपको जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है वही मिले जो कि आपने रिक्वेस्ट करी है। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया एपीआई एक मिडिल मैन की तरह काम कर रहा है, यानी एज अ इंटरमीडिएट या फिर एक मीडिएटर की तरह काम कर रहा है। इसको हम एक अच्छे से एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, जो कि होने वाला है हमारा एक वेटर, एक कस्टमर और एक शेफ एग्जाम्पल। अब एपीआई किस तरीके से काम कर रही है इस एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हैं। यहाँ पे जो एप्लीकेशन है वो एक तरीके से एक कस्टमर है जो कि एक रेस्टोरेंट में बैठा है। अब जो एक शेफ जो कि रेस्टोरेंट में वर्क कर रहा है, कैसा होगा अगर एक हर कस्टमर डायरेक्ट शेफ से ही जाके कुछ चीज़ डिमांड करे तो ये थोड़ा सा एक डेकोरम मेंटेन नहीं हो पाएगा, मैनेज नहीं हो पाएगी रिक्वेस्ट किसी भी शेफ से। तो ये चीज़ें आप भी जानते हैं, अगर ये इमेजिनरी सिनेरियो आप प्रेजेंट करते हैं तो कितना हेक्टिक हो जाता है। लेकिन वहीं अगर एक वेटर आप तक आ रहा है, आपसे ऑर्डर ले रहा है, आपने जो रिक्वेस्ट करा है वो एक शेफ तक ले जा रहा है, तो वो थोड़ा एक सिस्टमेटिक ऑर्डर रहेगा और डेटा का फ्लो एकदम सीमलेसली रहेगा, कहीं भी कुछ भी हेक्टिकनेस नहीं होगी, डेटा आराम से जो आपने रिक्वेस्ट किया है वो आपके टेबल तक आ जाएगा, राइट। इस तरीके से यहाँ पे एपीआई काम करती है। आप हैं कस्टमर, यहाँ पे कस्टमर हो गई एक एप्लीकेशन या पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर जो कि कुछ ना कुछ डिमांड कर रही है। यहाँ पे वो हो सकता है हमारा ब्राउजर हो सकता है या कुछ ऐसा एप्लीकेशन हो सकता है जो इंटरनली ब्राउजर चला रहा हो या वेब पेज पे विजिट करना चाहता हो। फिर यहाँ पे आपका जो सर्वर है, जिस वेबसाइट पे आप बात करना चाह रहे हैं वो मेन सर्वर हो गया, वो हो गया किचन, वहां से या शेफ हो गया जहां से आप डेटा ले रहे हैं। अब यहाँ पे एपीआई बात करेगी आपके थ्रू, यानी आपने रिक्वेस्ट भेजी एपीआई को जो कि इम्प्लीमेंटेड है, किसने इम्प्लीमेंट करी है, ऑब्वियसली वेब सर्वर ने। वेटर को कौन अपॉइंट कर रहा है? शेफ ऑब्वियसली। वैसा ही कुछ यहाँ पे भी हो रहा है, वेब सर्वर ने एपीआई को अपॉइंट करा है अपने काम के लिए। अब जो काम एपीआई को दे रखा है एपीआई वही काम करेगी। आपके डेटा को यहाँ से यहाँ तक ले जाना, बेसिकली आपके रिक्वेस्ट को ले जाना। तो आपकी रिक्वेस्ट वहाँ तक जाएगी, प्रोसेस होगी, चेक करेगा वेटर कि यहाँ पे वो चीज़ अवेलेबल है या नहीं, ताकि वो रिक्वेस्ट आगे जाए। अब आपने ऐसा कई बार देखा होगा कि आपने जो रिक्वेस्ट करा है वो ऑर्डर नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि चीज़ें नहीं है। तो ये चीज़ें आपको ऑन द स्पॉट ही पता चल जाती है, राइट? आपने ऑर्डर किया, वेटर कह देता है कि नहीं ये अवेलेबल नहीं है, बट अगर वो चीज़ अवेलेबल होती है तो आप तक ऑर्डर आ जाता है। अब अगर ये चीज़ ना होती हो तो आप वहाँ जाके ऑर्डर देते, ऑर्डर जब तक कंप्लीट होता बाकी होगा तब आपके पास इन्फॉर्मेशन आती कि ये चीज़ अवेलेबल नहीं है। लेकिन एपीआई की वजह से ये चीज़ आपको ऑन द स्पॉट पता चल गई। सेम ऐसा है, अगर आप कोई सर्विस डिमांड कर रहे हो किसी वेब सर्वर से और वो अवेलेबल नहीं है तो एपीआई आपको वहाँ पे एक्सेस नहीं करने देगी, या फिर अगर आप उसको एक्सेस करने के लिए अलाउड नहीं हो तो एपीआई आपको एक्सेस नहीं करने देगी उस पर्टिकुलर सर्विस को। यानी आपकी रिक्वेस्ट वहाँ पे प्रोसेस नहीं होगी क्योंकि वो रिक्वेस्ट आप करने के केपेबल ही नहीं है, ऑथराइज्ड ही नहीं है। अब यहाँ हम रिक्वेस्ट की बातें कर रहे हैं तो रिक्वेस्ट के टाइप्स भी यहाँ पे होते हैं। इनकी रिक्वेस्ट की टाइप्स हम चेकआउट करते हैं। देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट के टाइप्स हम डिस्कस करते हैं। अब देखिए जितनी भी एपीआईज के थ्रू रिक्वेस्ट जाती है उसमें कुछ ना कुछ की पॉइंट्स होते हैं जो कि एक एपीआई के थ्रू जो डेटा या रिक्वेस्ट जा रही है उसको यूनिक बनाए, उसको सेफ बनाए, यानी कुछ ना कुछ पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन ले जाती है ताकि उसको प्रोसेस होने में ईजीनेस हो और वो इजीली प्रोसेस हो जाए। अब यहाँ पे पहला पॉइंट क्या है हमारा, ऑथराइजेशन क्रेडेंशियल्स। अब ये क्या करते हैं, एक एपीआई की जो रिक्वेस्ट जा रही है उसमें कुछ ना कुछ क्रेडेंशियल्स ऐड होते हैं, यूनिकली एपीआई के थ्रू ही ऐड करे जाते हैं ताकि कोई भी उस एपीआई की रिक्वेस्ट को कॉपी ना करे। जैसे अगर किसी ने कॉपी कर ली कोई रिक्वेस्ट नॉर्मल बिना एपीआई की, तो वो उसको यूज कर सकता है अटैकिंग मेथड में, उसको मिमिक करके। मिमिक यानी उसकी एक और रिक्वेस्ट बना के उसको चेंज करके, उसमें चेंजेस करके, ये सारी चीज़ें करके मिमिक्री एक तरीके से कह सकते हैं, वो चीज़ करके एक रिक्वेस्ट की उस पर अटैक कर सकता है। बट अगर एपीआई के साथ क्रेडेंशियल जा रहे हैं तो एक पर्टिकुलर रिक्वेस्ट एक मोमेंट पे ही वैलिड रहेगी या एक सेशन पे ही वैलिड रहेगी, जिससे अगर कोई दूसरा अटैकर वो करना चाहता है तो सेम सेशन पे या सेम क्रेडेंशियल के साथ वो वर्क नहीं करेगा। इसलिए ये काफ़ी अच्छी एडेड सिक्योरिटी यहाँ प्रोवाइड कर देता है अपनी रिक्वेस्ट मेथड में भी, यानी आपकी रिक्वेस्ट जो जा रही है, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्सेज भी आपके सिक्योर रह रहे हैं एपीआईज की वजह से। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब जैसे कि नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे आपको मैंने अभी बताया कि एक रिक्वेस्ट में एपीआई कीज जाती है ताकि ये पता चल सके लेजिटिमेट यूजर है या फिर ऑथेंटिकेटेड यूजर है वो जिससे रिक्वेस्ट आ रही है, ताकि जो रिक्वेस्ट आ रही है उसको सर्व सही तरीके से करा जाए, ऑथराइज्ड उसको सारा एक्सेस मिले जो जो वो ग्रांटेड है या जिसके लिए वो केपेबल है, वो सारी चीज़ें उसको मिल जाए।
अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मल्टीपल एपीआई कनेक्शन। देखिए यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि एक एप्लीकेशन एक टाइम पे एक ही एपीआई से कनेक्ट हो। यहाँ पे एक एप्लीकेशन कई सारे एपीआई से कनेक्ट हो सकता है। किस तरीके से? अब जैसे कि यहाँ पे आप फूड डिलीवरी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, कोई भी फूड डिलीवरी एप्लीकेशन आपने ऑर्डर करा, अब वहाँ पे आप उनके वेब सर्वर की एपीआई से रेस्टोरेंट्स का डेटा देख रहे हैं। अब वहाँ पे सारा डेटा आपको दिख रहा है, लेकिन जब आप डिलीवरी प्लेस कर देते हैं तब आपके वहाँ पे जब आप पे विथ फोन पे, पेटीएम, गूगल पे, जो भी अलग अलग ट्रांजेक्शन्स हैं वो आपको शो करता है। अब ये तो है नहीं कि उन्होंने खुद का अलग से ट्रांजैक्शन लिमिट बना कट, खुद का अलग से प्रोग्रामिंग कोड लिखा है फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, इन सब की चीज़ों के लिए नहीं, उन्होंने उन सब की एपीआई यूज़ करी है। जैसे ही आप पे करते हैं, नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं, वहाँ पे आपको मैप देखने को मिलता है। अब वो भी मैप उन्होंने नहीं बनाया, उन्होंने सैटेलाइट्स लॉन्च नहीं करी, उन्होंने ये सारा डेटा कलेक्ट नहीं करा, उन्होंने गूगल मैप्स या कोई और पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन हो जिसके मैप्स को यूज़ करके, जिनके मैप्स की एपीआई को यूज़ करके अपने सिस्टम में इंटीग्रेट किया ताकि आप मैप से लोकेशन ट्रैक्स कर पाओ। अब यहाँ पे ज़रूरी नहीं है हर मोमेंट एप्लीकेशन, अब ये ज़रूरी नहीं है हर एप्लीकेशन हर मोमेंट पे एक ही एपीआई को यूज़ करे, मल्टीपल एपीआई एक एप्लीकेशन यूज़ कर सकती है ताकि वो कन्वीनियंटली और फास्टली और इफेक्टिवली वर्क करे। तो ये सारा एपीआई के एडवांटेजेस है, इस टाइप की रिक्वेस्ट जाती है। अभी हमने देखा दो तरह की रिक्वेस्ट एक साथ जा सकती है, तीन चार भी जा सकती है, मल्टीपल एपीआई से कनेक्ट हो सकता है इन शॉर्ट अगर देखा जाए तो। अब हर एपीआई की एक होती है डॉक्यूमेंटेशन। अब देखिए एक टेक्निकली टर्म में कहा जाता है कि अगर कोई एपीआई की डॉक्यूमेंटेशन नहीं है तो उसे हैक कभी नहीं करा जा सकता। टेक्निकली ये सही है लेकिन प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेबल नहीं है, क्योंकि एक एपीआई की डॉक्यूमेंटेशन ही बताती है कि उसको यूज़ कैसे करना है, यूज़ कैसे होगा। अब अगर उसकी यूज़ करना कैसे है, कैसे होगा, वो अगर चीज़ है ही नहीं तो उसे कोई यूज़ नहीं कर पाएगा, और कोई यूज़ नहीं कर पा रहा तो कोई हैक नहीं कर पाएगा। इसलिए ऐसा आपको कुछ सुनने को मिलेगा कि जिसकी डॉक्यूमेंटेशन नहीं है वो हैक नहीं हो सकता, बट टेक्निकली में वो यूज़ भी नहीं हो सकता अगर उसकी डॉक्यूमेंटेशन नहीं है तो। यानी एक एपीआई अगर यूज़ हो रहा है तो उसके लिए हमारी डॉक्यूमेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें डॉक्यूमेंटेशन से बहुत अच्छा खासा डेटा मिल सकता है जो हमें ये बताएगा एपीआई काम कैसे कर रहा है। अब एपीआई काम कैसे कर रहा है वो हमें पता चला तो हम उसकी वर्किंग समझेंगे, उसको हैक करेंगे, उसके बीच के लूपहोल्स ढूंढने की कोशिश करने वाले हैं बेसिकली। इसीलिए ये हमारा पूरा थ्रू आउट कोशिश होने वाली है जब हम एपीआई के डॉक्यूमेंटेशन पे बढ़ेंगे, क्योंकि एपीआई की डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़्यादा डेटा कैरी करती है अपने साथ। अब यहाँ पे आपने देखा एपीआई बहुत हेल्पफुल है एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के लिए, वेबसाइट के लिए, लेकिन इससे मिलता जुलता एक कुछ चीज़ भी है जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहती है और सेम रोल प्ले करती है। और यहाँ पे कई बार ऐसा कन्फ्यूजन होता है कि बेटर कौन है, कहाँ पे क्या यूज़ होनी चाहिए, वो चीज़ है एसडीके यानी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट। अब ये किट ज़्यादातर एप्लीकेशंस प्रोवाइड करती है, ज़्यादातर कंपनीज प्रोवाइड करती है जो कि एपीआई प्रोवाइड करती है, क्योंकि ये एक अच्छा एक किट प्रोवाइड कर रही है जिससे एक पीस ऑफ कोड है ये, जिससे आप एपीआई से इजीली कनेक्ट करके उनको यूज में ले पाओ। यानी एक एपीआई के साथ वर्किंग कैसे करनी है वो एसडीके आपको काफी अच्छे से प्रोवाइड कर देगा। अब ज्यादातर सिस्टम्स में एपीआईज होती है, लेकिन वो साथ के साथ एसडीके भी प्रोवाइड करते हैं ताकि आप इनकी वर्किंग को इंटरकनेक्ट करके अच्छे से कर पाओ एंड परफॉर्म कर पाओ। इनको आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो और हर पर्टिकुलर एपीआई के थ्रू इनको कनेक्ट करके यूज कर सकते हो। यानी एक पर्टिकुलर एपीआई है, जैसे कि let's suppose Google map API, तो उसका एसडीके डाउनलोड करके आप एपीआई को कनेक्ट कर सकते हो इजीली अपने पीस ऑफ कोड के साथ, ताकि ये पीस ऑफ कोड जो है वो वहाँ पे इंटीग्रेट हो जाए और आप इजीली उस एपीआई की वर्किंग को समझ पाओ और इंटीग्रेट कर पाओ अपने। अब, अब देखो दोनों ही एपीआईज एंड एसडीके काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी है हमारे टास्क को कम करने में, हमारी इजीनेस बढ़ाने में। बट इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है, इन दोनों में फ़र्क क्या है, ये दोनों काम कैसे कर रहे हैं, तो इस चीज़ को हम देख लेते हैं। इनका बेसिक डिफरेंस क्या है वो हम चेकआउट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले डिफरेंस बेसिक पे बढ़ते हैं हम। अब यहाँ पे एसडीके जो है वो क्या करता है, एक कंप्लीट पैकेज या एक कंप्लीट किट प्रोवाइड करता है आपको, जिससे एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म या पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के साथ कैसे क्या चीज़ें यूज कर सकते हो, यूज कर सकते हो एंड उन्हें कैसे आप इजीली एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म, एक पर्टिकुलर लैंग्वेज में इंप्लीमेंट कर सकते हो, वो एसडीके आपको प्रोवाइड करता है। वहीं एपीआई क्या करता है, आपके एक सॉफ्टवेयर या दूसरे सॉफ्टवेयर या फिर एक सॉफ्टवेयर से एक ब्राउजर या एक सर्वर के बीच की बातचीत या कम्युनिकेशन को अच्छा बनाना और सिक्योर बनाना एंड और भी कई सारे फीचर्स ऐड ऑन करना, वो एपीआई का काम है। यानी आपके कम्युनिकेशन में फैसिलिटीज प्रोवाइड करने का काम एपीआई का है और एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट प्रोसेस में अलग-अलग फीचर्स प्रोवाइड करना, फंक्शंस प्रोवाइड करना, वो एक एसडीके का काम है। अब ये तो थे इनके बेसिक डिफरेंस। अब इन दोनों को अपन समझ लेते हैं साइड बाय साइड कंपेयर करके कि कैसे एसडीके और एपीआई आपस में अलग-अलग है। तो चलते हैं इनके कंपैरिजन में, जहाँ पे एसडीके एंड एपीआई इन दोनों के फुल फॉर्म तो अब तक आपको याद हो ही गए होंगे। एसडीके यानी software development kit and API मतलब एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, यानी ये तो इनके फुल फॉर्म हो चुके हैं। अब इनके नेक्स्ट पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं, जो कि है एसडीके क्या कर रहा है, वो सारी चीजें प्रोवाइड करता है जो कि एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को बनाने में नीडेड होते हैं या जरूरी होते हैं। वहीं एपीआई क्या कर रहा है, कोई भी दो चीजें इंटरैक्टिवली काम कैसे कर सकती है साथ में, वो मैनेज करता है। अब एसडीके के अंदर काफी ज्यादातर एपीआईज इंक्लूड होती है, क्योंकि किसी और सॉफ्टवेयर में अगर एपीआई इंटीग्रेट हो रही है तो उसका वर्जन और अच्छा बढ़ेगा और इजीली कोडिंग होगी एंड साथ ही साथ काफी ज्यादा कम्युनिकेशन में गैप कम हो जाएगा, इजीली कम्युनिकेशन हो पाएगा। वहीं एपीआईज के अंदर एक ड्रॉबैक ये है कि एपीआई कम्युनिकेशन करना कैसे है, दो एप्लीकेशन साथ कैसे बन, काम कर रही है, दो से ज्यादा मल्टीपल एप्लीकेशन साथ कैसे काम कर रही है, वो चीज़ एपीआई मैनेज करता है। लेकिन एपीआई कभी भी कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में काम नहीं आएगा, यानी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में यानी कोई नया सॉफ्टवेयर बनाने में ये एपीआई काम नहीं आएगा। एपीआई पर्टिकुलर आपको एक सर्विस प्रोवाइड कर सकता है, बट कंप्लीट एक नया पूरा न्यू एप्लीकेशन बनाने का काम आप एपीआई से नहीं कर सकते। अब ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है, इसकी समरी अपन चेकआउट कर लेते हैं। आपने डिफरेंसेस यहाँ पे चेक कर लिए, यहाँ पे इनके एक्रोनिम्स देख लें।
आपको याद हो चुके होंगे अब तक, तो इसको नोट डाउन कर लेना। एंड नेक्स्टली इसके पर्पस आपको यहाँ शो हो रहे हैं। पर्पस क्या है, जो जो जरूरत है एक सॉफ्टवेयर बिल्डिंग में वो एसडीके प्रोवाइड करता है। एंड यहाँ पे जो प्रोटोकॉल्स है, जो सॉफ्टवेयर को इंटरेक्ट करने में चीजें जरूरत होती है, वो आपको एपीआई प्रोवाइड करता है। यहाँ पे डिफरेंसेस हमने डिस्कस किए थे। सॉफ्टवेयर बिल्डिंग टूल है और यहाँ पे एपीआई इंटीग्रेट हो सकता है इसके साथ, लेकिन एपीआई इंडिपेंडेंट होता है, इसमें एसडीके के साथ ये जा सकता है, बट हाँ इंडिपेंडेंटली भी ये किसी वेबसाइट के साथ वर्क कर सकते हैं, इन्हें एसडीके की नीड नहीं है। अब आता है लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इनका यूज कहाँ करें, व्हेन टू यूज। अब अगर आप एक एप्लीकेशन बना रहे हैं, कोई भी एप्लीकेशन बना रहे हैं, तब यहाँ पे आपको जरूरत होगी एसडीके की। अगर आप नया एप्लीकेशन बना रहे हैं तो आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट की जरूरत है। वहीं अगर आप कुछ एनहेंसमेंट कर रहे हैं, कुछ नए फीचर्स ऐड कर रहे हैं, कुछ इफेक्टिवनेस ऐड कर रहे हैं अपने सॉफ्टवेयर में, तो आपको जरूरत होगी एपीआई की, क्योंकि वो इजीली ये सारे काम कर सकता है। तो यहाँ पे ये चीजें थी एपीआई और एसडीके के बारे में, ये काम कैसे करते हैं दोनों, वेब पे क्या इनका रोल है, कैसे कैसे एप्लीकेशंस और इंटरनेट पे इनका रोल चलता है, वो हमने देखा। आपको ये वीडियो कंप्लीट समझ आई हो, इन चीज़ों को आप अच्छे से रिवाइज कर लें, नोट डाउन कर लेना, ताकि आप ये चीज़ें आगे भूलो नहीं। एंड नोट टेकिंग प्रोसेस को अपना कंटिन्यू रखना और काफ़ी अच्छे से रखना, ताकि तो ये चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में और अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। तब तक के लिए this is Ankur Joshi signing off.